Women Care Centre से Nasreen Khan. आज हम एक नया प्रोग्राम आपके लिए लेके आए हैं, Success Story. लास्ट टाइम मैंने आपको थोड़ा सा उसका इंट्रोडक्शन दिया था कि बच्चों के लिए यानी यंग गर्ल्स के लिए मैं काम कर रही हूँ, तो उनसे मिलते हुए मैंने ये एक्सपीरियंस किया कि बच्चों को ये एहसास ही नहीं है कि हमारे इर्द गिर्द हमारे रोल मॉडल लाइव कौन-कौन हैं जिनको हमें फॉलो करना है। तो जब हम इनसे किसी किस्म की मॉडल्स के हवाले से बात करते हैं तो अ, सीधी जो बात है वो जाती है अदाकाराओं पे या जो इस वक्त मॉडल्स हैं उन पे। तो मैंने सोचा कि मैं कुछ ऐसे लोग आपसे मिलवाऊं जिन्होंने ज़िंदगी में अ, सिर्फ अ, कैमरे पे नहीं काम किया, सिर्फ कैमरे में आके नहीं कुछ किया, बल्कि बिहाइंड द कैमरा उन्होंने ज़िंदगी में वो कुछ किया है जो कि वर्थ शेयरिंग है। तो इस हवाले से मैंने एक सक्सेस स्टोरी के नाम से ये एक प्रोग्राम तरतीब दिया है, जिसमें मेरी कोशिश होगी कि मैं हर दफ़ा आपको ऐसे लोगों से, ऐसी ख़वातीन से स्पेशली और मर्द हज़रात से भी, जिन्होंने ज़िंदगी में एफ़र्ट की है और वो एफ़र्ट उन्होंने करके दुनिया में कोई पॉजिटिव रोल प्ले किया है और कुछ लोगों को इनकरेज भी किया है इस तरह से कि वो आगे बढ़ के ज़िंदगी में जो मामलात हैं उनको बेहतर तरीके से ख़ुद भी डील करें और लोगों के लिए भी डील करने का बायस बने। तो इस हवाले से आज जो पहला सेगमेंट या पहला एपिसोड हम करने जा रहे हैं, इस पहले एपिसोड में हमने जिस मेहमान को दावत दी है उसका मुख्तसर सा तारुफ़ आपको करवाना चाहूँगी। Ayesha Jahanzeb एक बड़ी ही प्लेजेंट नोन और अगर हम टीवी के साथ कनेक्टेड हैं तो उस पे हमें अक्सर नज़र आने वाली एक खूबसूरत सी शख्सियत हैं। तो उनके साथ बातें करके आपको ख़ुद पता चलेगा कि मैंने उन्हें क्यों इस सक्सेस स्टोरी में इनवाइट किया। तो हम डायरेक्टली पहले उनसे मिलते हैं और फिर हम अपने प्रोग्राम को आगे लेके चलते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम Ayesha, welcome to our program.
वालेकुम अस्सलाम। Thank you so much.
आप शुरू करें इस बात से कि आप हमें अपनी सक्सेस स्टोरी सुनाएं। हम जानना चाहते हैं थोड़ा सा आपके बारे में कि आपने कहाँ से शुरू किया और इस वक्त आप कहाँ पे हैं।
Nasreen जी, आपने पत्थर देखा है वो जो गोल होता है, वो गोल इसलिए हो जाता है कि वो हर जगह ठोकरें खा खा कर कहीं ना कहीं से उसकी जितनी नोकें होती हैं वो राउंड हो जाती हैं। और मेरा ख्याल है कि वो उसकी सक्सेस स्टोरी ही होती है, क्योंकि वो फिर किसी चीज़ में टकराता नहीं है, वो पानी के बहाव के साथ चलता चला जाता है। तो आप समझे मेरी भी कुछ इसी तरह की स्टोरी है। मैं अपनी वालदा की इकलौती बेटी हूँ और वालिद साहब के और बच्चे थे।
ठीक है।
और उनकी सेपरेटेड लाइफ मैंने देखी बहुत छोटी एज से। और ज़ाहिर है कि बाप की एक कमी जैसे होती है सेपरेशंस में, सबसे बड़ा नुकसान जो है वो मैं समझती हूँ माँ बाप का तो चलो होता ही है क्योंकि उनका तो नुकसान है ही एक दूसरे से अलग होके, लेकिन जितना बड़ा नुकसान औलाद का होता है क्योंकि वो बेचारी तो किसी काबिल नहीं रहती, यानी आप अपना दुख किसी से शेयर भी नहीं कर सकते, आप बता भी नहीं सकते क्योंकि आपके बताने से जो माँ है या बाप है जिसके साथ आप रह रहे हैं उसको दुख होता है।
बहुत बड़ी कमी होती है। हाँ जी।
खैर फिर मेरी मोहब्बत की शादी थी, शादी सात साल रही और मेरे हस्बैंड की डेथ हो गई और उनके बाद आई हैड थ्री चिल्ड्रन। और उसके बाद जैसे दुनिया बदल जाती है, रिश्ते चले जाएं तो रिश्तों के जाने के बाद लोग भी बदल जाते हैं। वहाँ से कहानी में एक नया ट्विस्ट आया। I met my present husband जिन्होंने uh, हमें, मेरे बच्चों को और मुझे एक्सेप्ट किया और उसके बाद फिर मैं एक टेलीविज़न प्रोग्राम के साथ एसोसिएट हो गई। I was working at HSN और ही इनकरेज मी कि तुम अपनी आइडेंटिटी को ख़त्म मत करो। This is why I still carry my first husband's name.
तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि जैसे हर सक्सेसफुल आदमी के पीछे एक औरत होती है, तो सक्सेसफुल औरत के पीछे भी कोई आदमी है ना? हाँ जी।
Hundred percent. अगर अम्मी के बस में होता तो अम्मी मुझे कभी भी टेलीविज़न की तरफ ना आने देती, क्योंकि मुझे बहुत यंग एज से, यानी I wanted to always wanted to go to NCA, मेरा दिल था परफॉर्मिंग आर्ट्स की तरफ, गाने की तरफ हमेशा से चाहत थी, पर अम्मी को होता था कि नहीं तुमने जर्नलिज्म नहीं पढ़ना।
हाँ, इनसिक्योरिटीज़ होती हैं पेरेंट्स को और स्पेशली जब सिंगल पेरेंट होते हैं तो उनके लिए हाँ जी, और फिर सिंगल औलाद भी आपका तो बहुत ही एक्सट्रीम केस है।
जी, सिंगल पेरेंट और सिंगल औलाद होती है। तो मैं अम्मी को छेड़ा करती थी कि आपने एक ही बच्चा पैदा किया है और वो अंडा भी आपका जो ना वो गंदा निकला है, वो चाहता है कि आप उसे परफॉर्मिंग आर्ट्स में जाने दें और आप जाने नहीं देती।
हाँ। नहीं जाने देती।
खैर फिर मैंने ज़ोर ज़बरदस्ती लिटरेचर पढ़ा, लेकिन लिटरेचर ने भी मुझे बहुत बहुत चेंज किया। यानी आ, मतलब यहाँ से इंसान का दिमाग जो है ना ज़मीन पर आ जाता है जब आप अदब पढ़ते हैं तो आ, आपको अंदाज़ा होता है कि दुनिया में लोगों के क्या दुख हैं और आप अपने उंगली ज़रा सा कट लग जाए तो उस पर क्यों रो रहे हैं।
मेरा तो वैसे भी इसके हवाले से ये ख़्याल है कि हर बंदे को बाअदब होने के लिए अदब पढ़ना चाहिए।
बिल्कुल पढ़ना चाहिए।
बहुत अम, आपने एफर्ट की और आप अम, वो उस जगह पे पहुंची जो आप चाहती थी। आप यानी आपने अपने मदर से चाहा लेकिन आप ना कर पाई और ज़िंदगी आपको खींचती गई, खींचती गई और कुछ ऐसी जगह पे लेके आई जहाँ पे फिर आपको मौका मिला और आपने वो किया जो आप ये चाहती थी।
मैं एक्चुअली नसरीन जी मैं चाहती थी, I used to write from a very young age, कहानियाँ लिखने का बहुत शौक था, तो I wanted to become a journalist. वो सही जो Very dark and sad.
अच्छा, कैसी कहानियाँ लिखती थी? अच्छा।
बहुत मतलब क्योंकि बचपन का आप पे असर होता है ना, एक्सपीरियंसेस आपके काम में रिफ्लेक्ट करते हैं, सेपरेशन की, मौत की, मतलब दुख की, तकलीफ की कहानियाँ।
<laughs> आ, वो एक्सपीरियंसेस ही होते हैं ना अपने जो आप लिखते हैं। अच्छा चलिए, ये हम आपका साथ साथ चलते रहेंगे आपकी लाइफ स्टोरी के साथ। आप मुझे बताएं कि आपके यहाँ कामयाबी की डेफिनेशन क्या है?
मेरे नज़दीक कामयाबी एक अच्छा इंसान होना है, क्योंकि अगर आप एक अच्छे इंसान हैं तो ज़िंदगी आपके लिए खुद ब खुद रास्ते तलाश करती है और आपको पॉजिटिव एनर्जी खुद ब खुद खींच लेती है। और अगर आप एक नेगेटिव इंसान हैं तो आप हर तरफ से रिपेल होते हैं, जैसे मैग्नेट की नेगेटिव साइड हमेशा रिपेल होती है, तो इसी तरह आप अगर आप में ज़रा सी भी नेगेटिविटी है तो आप खुद ब खुद दूर फेंक दिए जाते हैं।
तो ये ये जो नेगेटिविटी होती है आपके अंदर या पॉजिटिविटी होती है, ये इनबॉर्न होती है या आप कुछ इसके लिए एफर्ट करते हैं?
जी। मैं आपको बताऊँ नसरीन, जब मेरे फर्स्ट हस्बैंड की डेथ हुई तो मैं जब कपल्स को देखती थी ना तो मेरे अंदर बहुत वो होती थी कि अल्लाह मैंने पूरी ज़िंदगी मतलब इस जज्बे के बगैर ही गुजारनी है। कुछ अरसा मैं आई यूज टू सल्क दूसरों को देखकर, बट I still remember मैं एक दिन I was working और मैं कहीं से वापस जा रही थी, I was in my car, मैंने गाड़ी रोकी, बाहर बारिश हो रही थी और मैंने अपनी मतलब इट वाज अ टाइम जब मुझे रियलाइज़ हुआ कि I can not live like this, क्योंकि मैं दिल पे किसी चीज़ का बोझ लेकर सांस नहीं ले सकती। मुझे वो मैंने अल्लाह से फिर स्पेसिफिकली उस मोमेंट पर दुआ की कि या अल्लाह मुझे ज़िंदगी में जो मर्जी कर देना, बस हसद मत बनाना, कि अगर मुझे किसी की खुशी देखकर हसद हो तो मेरे लिए वो मौत का मकाम है। सो देन आई स्टार्टेड, जब भी मुझे कोई हैप्पी कपल नज़र आता था तो I used to pray for them कि अल्लाह इनका साथ हमेशा के लिए हो कि और ये जब रहें जितना रहें एक दूसरे के साथ खुश रहें।
अगला सवाल आपसे आपके सामने जो रखेंगे वो ये है, ज़िंदगी का रिमोट कंट्रोल आपको पकड़ा दिया हमने, आपको हमने कहा कि आप इसे रिवाइंड भी कर सकती हैं, फॉरवर्ड भी कर सकती हैं, क्या करेंगी? रिवाइंड करेंगी तो कहाँ जाएंगी और क्यों?
रिवाइंड करके मैं अपनी आखिरी डेज पे चली जाऊंगी because I seriously love her.
आप चाहेंगी कि आप उनके साथ वो टाइम और गुजारें? ओके। कोई आपको लगता है कि ऐसी बात जो मैंने उनको कहनी थी वो मैं कह नहीं सकी, तो मुझे मौका मिल जाएगा तो मैं उन्हें दोबारा से कह दूंगी, ये होगा, या ये कि आप ये चाहेंगी कि मैं कुछ देर और उनके साथ गुजार लूं?
मेरा ख्याल है मैं उन्हें दिल खोल के बताऊंगी कि मैं उनसे कितना प्यार करती हूँ।
यानी आपने उनको भी बताना था कि आपको उनसे कितनी मोहब्बत है।
हम शायद जब इंसान पास होता है तो हम उतनी एक्सप्रेशन नहीं देते, हम दिखाते नहीं हैं कि हम कितनी मोहब्बत करते हैं।
इस वक्त जो कैफियत है आयशा की, मैं उसके हवाले से पैगाम देना चाहती हूँ अपनी तमाम व्यूअर्स को कि ये ज़िंदगी हमें मोहलत की सूरत में मिली है और इस मोहलत में हम जिस जिस से कनेक्टेड हैं इस वक्त, हमारे इर्द गिर्द जो जो हमारे प्यारे हैं, आप उनको जो कहना चाहते हैं, जो आपकी फीलिंग्स हैं, उनको होल्ड ना करें, उन्हें कहें, उन्हें बयान करें, ताकि आपकी बात आगे तक, आपके दिल में ये कभी रहे ना कि ओहो मुझे दोबारा मौका मिलता तो मैं ये बात करती।
बिल्कुल।
ये हम सब के लिए इस बात में मैसेज है। हम आगे चलते हैं, थोड़ा सा पीछे मुड़ के मुझे देख के बताएं कि जब आप टीच किया करती थी, आप माशाल्लाह एचएसन में पढ़ाती रही हैं और पास में भी पढ़ाया।
हम्म। एटसन में पढ़ाती रही, मैंने फास्ट में पढ़ाया है, कॉन्वेंट में पढ़ाया है मैंने।
जी जी, तो पढ़ाने का तजर्बा और प्रोग्राम करने का तजर्बा, इन दोनों को ज़रा बयान करें ताकि हमारे बच्चों को समझ आए कि किस में क्या मिल सकता है हमें।
अगर आप मुझसे सच पूछें तो जो पढ़ाने की फीलिंग है वो दोबारा नहीं मिलती आपको। यानी I seriously feel के जो पढ़ाने की ताकत है ना, जो आप किसी इंसान को लिटरेचर पढ़ाते हुए उसका एक पर्सपेक्टिव चेंज कर देते हैं, उसे एक नई पूरी एक उसके सामने कैनवस खोल देते हैं, रंगों की एक दुनिया दिखा देते हैं, वो चीज़ आप प्रोग्राम में उस तरह नहीं कर सकते।
बिल्कुल।
लेकिन ऑब्वियसली वो एक बिल्कुल डिफरेंट जॉनर है, उसमें आप विजुअल के ज़रिए बहुत कुछ एक्सप्रेस कर सकते हैं, दिखा सकते हैं। टीचिंग और स्पेसिफिकली बच्चों को पढ़ाना एक ऐसी, मेरे हिसाब से एक ऐसी चीज़ है जो आपको कभी बूढ़ा नहीं होने देती।
ज़िंदगी के अहम लोग कौन हैं other than your mother and your husband? Like ये तो दो लोग हैं जो, और बच्चे भी आपके यकीनन बहुत अहम होंगे, लेकिन ऐसे लोग जो जिनको आप कहें कि इन्होंने रोल प्ले किया मेरी मेकिंग में, या इनकी वजह से मैंने सक्सेस को टेस्ट किया, other than your family, आप कौन लोगों को इसमें देखेंगे?
okay. मैं अपने फ्रेंड्स को बहुत इम्पोर्टेंस देती हूँ इस मामले में, क्योंकि मेरे बहन भाई नहीं थे तो मेरे पास दोस्तों के अलावा और कोई था नहीं। और ज़िंदगी में इनिशियली तो मैंने बहुत ज़्यादा दोस्त बनाए नहीं, और फिर जब बनाए तो थोक के हिसाब से बनाए, क्योंकि ये अंडरस्टैंडिंग नहीं थी कि फ्रेंड्स जो हैं वो क्वांटिटी नहीं होते, क्वालिटी होते हैं।
क्वालिटी।
ज़िंदगी के प्रोसेस के अंदर से गुजर के आपको पता चला कि जितने मुस्कुराते चेहरे हैं वो आपके दोस्त नहीं हो सकते, आप उनसे दोस्ती नहीं कर सकते। दोस्ती एक्चुअली तब होती है जब आपका वेवलेंथ एक होता है, जब आपकी सोच एक जैसी होती है, तभी आप किसी के साथ दोस्ती कर सकते हैं और चल सकते हैं। और ट्रस्ट मी, अगर आपके पास अच्छे दोस्त हो, अच्छी सोहबत हो, तो आप दुनिया का कोई काम नहीं कर सकते, क्योंकि आपको आपके दोस्त गलत नहीं होने देते। जो असल दोस्त हैं वो आपकी टांग खींच के रखते हैं कि नहीं भाई इस तरफ नहीं जाना, ये नहीं करना।
हम्म। बिल्कुल ठीक बात है। You are absolutely right.
तो मेरी जिंदगी में भी मेरे Friends ने इसी तरह मुझे बांध के रखा है, यानी हर तरह से कि नेगेटिव नहीं सोचना, गलत तरफ नहीं, क्योंकि इंसान है ना, इंसान जब ट्रायल में होता है, जब प्रोसेस में होता है बनने के, तो उसके बाद हर रास्ता होता है, वो कुछ भी वो राइट लेफ्ट सोच रहा होता है और नहीं सोच रहा होता कि ये गलत है ये सही है। तो आपके जो अच्छे दोस्त हैं वो आपके अच्छे रिश्ते आपको कहीं नहीं जाने देते।
आप के साथ बात करके मुझे बहुत पॉजिटिव वाइब्स आ रही हैं। मुझे लग रहा है कि जैसे एक ऐसे इंसान से मैं बात कर रही हूँ जिसने ज़िंदगी को एक्सपीरियंस करते हुए अपने आप को नेगेटिविटी से हमेशा बचाने की कोशिश की है।
Thank you. बिल्कुल।
तो मैं चाहूँगी कि आप पैगाम दें, हमारी यंग जनरेशन को आप क्या पैगाम देंगी?
I think हम जिस ज़िंदगी में जिस दुनिया में हैं, जी रहे हैं, वहाँ कामयाबी एक एक गोल बन गया है कि हम हम ये करेंगे तो ये हमारी कामयाबी है। मसलन अगर मतलब मेरे पास इतनी दौलत होगी तो वो कामयाबी है। हमने अपने गोल्स गलत सेट कर लिए हैं। हमें अपने गोल्स को सही करना है, हमें रिश्तों को सही करना है, रिश्तों को वैल्यू करना है जो हम ख़त्म कर चुके हैं। दुनिया में, ज़िंदगी में कोई शॉर्टकट नहीं है। आपको अपने प्रोसेस से गुजर कर ही जो सक्सेस रब ने देनी है वो तभी मिलनी है जब आप एक मुकाम पर पहुंच जाएंगे। उससे पहले भी कुछ नहीं मिलना, उसके बाद भी कुछ नहीं मिलना। तो जब आपको इस बात का यकीन हो जाएगा ना कि रब ने मेरे लिए एक ज़िंदगी के एक ऐसे वक्त में कुछ ना कुछ रख दिया है, तो आप हाथ पैर बिला वजह नहीं चलाएंगे। और जब आप बिला वजह हाथ पैर नहीं चलाएंगे तो आपके पास वक्त होगा कि आप अपने इर्द गिर्द फैले हुए अपने अच्छे रिश्तों को चेरिश कर सकें, उनके साथ वक्त गुजार सकें। ये ना हो कि उस दौड़ में, कुछ अचीव करने की दौड़ में आप अपने सब रिश्ते पीछे छोड़ दें, और जब आप अपना गोल अचीव कर लें जो आपको ज़िंदगी में एक मखसूस वक्त में मिलना है, और आप पीछे मुड़कर देखें तो कोई भी आपके साथ खड़ा ना हो, तो वो सक्सेस, वो खुशी आप किसके साथ शेयर करेंगे? आप एक पीक तक पहुंच तो जाएंगे, मगर याद रखें उस पीक पर आप अकेले होंगे अगर आप सबको साथ नहीं लेकर चलेंगे।
और अकेले तो आप कह रहे हैं किसी को होना ही नहीं चाहिए ना।
और अकेले किसी को होना नहीं चाहिए।
<laughs>
जिंदगी बहुत छोटी है, इसे जितना खुश रहकर बांट कर आप जी सकें जी लें, क्योंकि कोई पता नहीं कब किसकी बारी आ जाए।
Thank you very much Ayesha, मुझे बहुत ही अच्छा लगा आपसे बात करके।
You're most welcome. The pleasure is always mine.
नाज़रीन, ये आज हमारी एक छोटी सी एफर्ट Success Story आपके सामने मैंने रखी। आयशा ने हमें बहुत प्यारी बातें बताई। उनके ख्याल में सक्सेस एक अच्छा इंसान होना है। उन्होंने ज़िंदगी में जिस चीज़ को मिस किया वो रिवाइंड करके वहाँ जाना चाहती हैं। उनकी ज़िंदगी में जो मोहब्बत का कला है वो सबसे अहम कला है। उनकी ज़िंदगी में जो लोग उनके दोस्त हैं, जो उनके करीब, जिनके साथ वो मूव करती हैं, जिनके ऊपर वो ट्रस्ट करती हैं, जो उनको बांध के रखते हैं, वो बहुत अहम लोग हैं। और यही सारा कुछ है जो ब्लेंड होके उनकी ज़िंदगी को एक Success Story बना रहा है। आप भी अपनी ज़िंदगी पे नज़र डालते हुए देखें कि इस ब्लेंड में किसको हमने किस वक्त अपनी ज़िंदगी में शामिल करके और अपनी ज़िंदगी को Success Story बनाना है।